दोस्तों दूसरे टेस्ट में मच चुकी है खलबली, क्योंकि भारत के बॉलरों ने ले लिया है बदला इंग्लैंड के बल्लेबाजों से। जो लोग दे रहे थे भारत के खिलाड़ियों को पहले टेस्ट में हारने के बाद गाली, उनके मुंह में लग चुका है जोरदार तमाचा, क्योंकि भारत ने इंग्लैंड को दूसरे टेस्ट में 106 रनों से हरा दिया है। जी हां दोस्तों, सही सुना आपने, पूरे 106 रनों से। और इसका पूरा श्रेय जाता है दोस्तों भारतीय बॉलिंग यूनिट को, जिसमें दोस्तों बुमराह ने खतरनाक बॉलिंग करते हुए इंग्लैंड के बल्लेबाजों को अपने सामने टिकने ही नहीं दिया। पहली इनिंग में 6 और दूसरी इनिंग में 3 विकेट लेकर दिखा दिया कि बुमराह के सामने सब फीके हैं और जिस टीम में बुमराह हो तो उसका जीतना पक्का है, क्योंकि दोस्तों बुमराह के पास ताकत है हर तरीके की बॉल डालने की। यॉर्कर के महारथी हैं और दोस्तों अंदर बाहर दोनों डाल सकते हैं। जिसके पास यॉर्कर डालने की महारत हो, अंदर बॉल डालने की हिम्मत हो, दोस्तों उसको तुम जीत से कैसे रोक सकते हो। दोस्तों अगर तुम युद्ध करने के लिए जा रहे हो और तुम्हारे पास मिसाइल भरपूर है, बम भरपूर है, तो कैसे तुम हार सकते हो। दोस्तों जीतने के लिए चाहिए जज्बा, हथियार के साथ जज्बा भी जरूरी है और भारतीय खिलाड़ियों में दोनों चीज़ है। ऐसे ही नहीं दोस्तों भारत इतना ऊंचा पहुंच चुका है, उसके पास है दोस्तों खतरनाक बॉलर, बल्लेबाज और उसके साथ एक खतरनाक हिम्मत जो दोस्तों उड़ान देती है जीत को। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको भी अपनी ज़िंदगी में कुछ करना है तो दोस्तों इनसे मोटिवेशन लीजिए। दोस्तों जीत का जुनून ऐसा होना चाहिए कि जिसके आगे सब कुछ फीका हो जाए। भारतीय बॉलर के आगे आज सब फीका हो गया, क्योंकि दोस्तों उन्होंने जिताया है भारतीय टीम को और दोस्तों खोई हुई जो इज्जत थी वो दोबारा से लौटा दी है। क्योंकि पहले टेस्ट में तो समझ रहे थे कि ये घर में भी हो चुके हैं बूढ़े, घर में नहीं रहे ये शेर, उनके मुंह में जोरदार थप्पड़ मार के दिखा दिया है कि दोस्तों अभी हम बूढ़े नहीं हुई हैं और दोस्तों एक के बाद एक हमारे शेर तैयार हो रहे हैं। जायसवाल ने डबल शतक मार के दिखा दिया कि आने वाले समय के वो स्टार हैं। गिल ने भरोसा दिखाया शतक मारकर और बुमराह हमेशा के जैसे ही खतरनाक बॉल डालकर दूसरी टीमों की धज्जियां उड़ा दी है। दोस्तों बुमराह मैं हमेशा कहता हूं ये सिर्फ भारत का नाम ही नहीं पूरे क्रिकेट जगत का नाम रोशन कर देगा, क्योंकि बुमराह के पास ऐसी मिसाइल, ऐसे बम हथियार हैं जो किसी और के पास नहीं है। और यही चीज़ है जो बुमराह को सबसे अलग बनाती है और इसी की वजह से बुमराह को मैन ऑफ द मैच चुना गया है। और दोस्तों अगर बुमराह को सबसे अच्छा बॉलर भारतीय क्रिकेट जगत का बोला जाए तो दोस्तों इसमें कोई गलत नहीं होगी। हाँ दोस्तों, माना मेरी बात से हर कोई सहमत नहीं होगा, लेकिन दोस्तों ये बात मैं डंके की चोट से कह सकता हूँ कि बुमराह से खतरनाक पेस बॉलर आज तक भारतीय टीम में नहीं आया है। दोस्तों अगर आपको लगता हो कपिल देव है तो मैं मानता हूं, मैं उनकी इज्जत करता हूं, वो दुनिया के, भारत के सबसे खतरनाक ऑलराउंडर हैं कपिल देव भारत के। लेकिन दोस्तों jaspreetbumrah जैसा एक खतरनाक बॉलर टीम इंडिया में आज तक आया ही नहीं। दोस्तों कमेंट में बताना अगर आपको बुमराह से खतरनाक कोई पेसर लगता हो। दोस्तों बुमराह से खतरनाक कोई नहीं है, ये बात मैं 100% श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ, चाहे तो आप स्टैट्स निकाल के देख लीजिए। और दोस्तों स्टैट्स ही काफ़ी नहीं होते, कितना किस खिलाड़ी का इम्पैक्ट है मैच में वो इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप क्रिकेट के समझ रखने वाले हो तो आपको स्टैटिस्टिक की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। बुमराह सबसे खतरनाक है तो है। दोस्तों अगर आपको मेरी बात गलत लगे तो कमेंट में ज़रूर बताना। और एक खिलाड़ी की और मैं तारीफ़ करना चाहूँगा, वो है दोस्तों जायसवाल। दोस्तों ये खिलाड़ी इतना डेडिकेटेड है, इतना डिटरमाइंड है कि दोस्तों इसके आगे सब फेल हैं। मेरे भाइयों वो कहानी तो आपने सुनी होगी ना कि एक इतना सच्चा लोहार था, इतना खतरनाक लोहार था कि जिसके आगे बारात भी निकल जाती तो उसको पता ना चलता। पूछने पर अगर उससे कोई पूछता कि बारात गई है तो वो बोलता है कि मुझे नहीं पता क्योंकि मैं अपने काम में इतना व्यस्त हूँ। दोस्तों आप भी अपने काम में इतने व्यस्त हो जाओ कि आपको किसी चीज़ का होश ही ना रहे। सिर्फ और सिर्फ लक्ष्य होने चाहिए, लक्ष्य पे दोस्तों इरादा होना चाहिए बस जीत का। वही दोस्तों जायसवाल के पास है। दोस्तों बचपन से लेके अब तक जायसवाल ने कुछ और नहीं सोचा। ये क्रिकेट खाते हैं और क्रिकेट ही पीते हैं, इनके दिमाग में तो बस क्रिकेट ही चलते हैं। इनको ये पता नहीं होता है कि यूट्यूब में इन्होंने लास्ट टाइम क्या सर्च किया, यूट्यूब क्या होता है, व्हाट्सएप क्या होता है, ये कुछ नहीं जानते। जानते हैं तो सिर्फ क्रिकेट। दोस्तों जीत की आग और जुनून की आग और लक्ष्य के लिए दोस्तों अपना डेडिकेशन ऐसा ही होना चाहिए। दोस्तों आप कुछ भी काम करते हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन डेडिकेशन बनाए रखना। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।